हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बढ़िया होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा कि MTFE में आपको आपकी टीम से कितना कमीशन आता है डेली ट्रेडिंग के ऊपर। लेकिन सबसे पहले एक डिस्क्लेमर जो बहुत ही ज़रूरी है ऐसी कैलकुलेशन के लिए कि मैं कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र नहीं हूं। अगर आपको किसी भी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना है तो आपने अपना रिसर्च और एनालिसिस कर लेना है। मेरा काम है कि कोई अर्निंग प्लेटफॉर्म मार्केट में अगर बढ़िया काम कर रहा है तो उसको आपके साथ शेयर करूं, ताकि आप उसके साथ जुड़ के वहां से अपनी अर्निंग को मल्टीपल कर पाओ। और मैं ऐसे ही प्लेटफॉर्म आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो आज का ये जो प्लेटफॉर्म है MTFE, इसमें कैसे आप डिपॉजिट कर सकते हो, क्या इसका स्ट्रक्चर प्लान है, क्या इसका PPT का जो प्रेजेंटेशन है वो है, कैसे इसमें आपको विड्रॉल करना है, एक एक चीज़ का मैंने वीडियो बनाकर अपने चैनल के ऊपर ऑलरेडी डाला हुआ है। आपको मेरे चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट मिल जाएगा MTFE trading के नाम से, तो आप वहां पर जाके इसको चेक कर सकते हो। आप अपना रिसर्च कीजिए, आप अपनी एनालिसिस कीजिए, उसके बाद आप डिसाइड कीजिए कि आपको इसमें एंटर होना है या नहीं होना, क्योंकि मार्केट है, मार्केट में प्रॉफिट और रिस्क दोनों आपके ही रहेंगे। तो दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए, ताकि आपको MTFE से जुड़ी सारी की सारी अपडेट टाइम सिर मिलती रहें। आप मेरी आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो रेफरल कमीशन, डेली ट्रेडिंग। तो जहां पर कोई mlm plan की मैं बात नहीं कर रहा, जहां पर कोई नेटवर्किंग प्लान की मैं बात नहीं कर रहा, जहां पर बात हो रही है auto trading, मैनुअल ट्रेडिंग की। और auto trading या copy trading या मैनुअल ट्रेडिंग करके आप अपने रेफरल से कितनी अर्निंग कर सकते हो, उसके बारे में ये एक टेबल है जो मैं आप सबके साथ शेयर करने जा रहा हूं। दोस्तों, आप देखिए जहां पर कि अगर आपका सेल्फ इन्वेस्टमेंट है जो वो छब्बीस डॉलर से लेकर पाँच सौ डॉलर तक के अंदर रहता है, तो आपको फर्स्ट लेवल में बारह परसेंट, सेकंड लेवल में आठ परसेंट और थर्ड लेवल में थ्री परसेंट आएगा। अब बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिनके माइंड में ये क्वेश्चन आएगा कि क्या हमारे नीचे जो बंदा ज्वाइन होगा उसका टोटल अमाउंट जो है उसका बारह परसेंट, तो मैं आपको सबसे पहले क्लियर कर दूं कि नहीं, जो भी मेंबर आपके नीचे ज्वाइन होगा या आपके रेफरल लिंक से ट्रेडिंग करेगा, वो जितनी भी प्रिंसिपल अमाउंट डालेगा उसका बारह परसेंट आपको जहां पर नहीं मिलने वाला। एक चीज़ और क्लियर कर दूं कि जो वो अर्निंग करेगा अपनी ट्रेडिंग से, उसका भी आपको 12 परसेंट जहाँ पर नहीं मिलने वाला। तो दोस्तों फिर ये 12 परसेंट किस चीज़ का है, तो वही आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जहाँ पर मैं, आप देख सकते हो चार्ट में सबसे पहला इन्वेस्टमेंट प्लान जो है वो है 26 का। अगर आपके डाउन से कोई बंदा 26 डॉलर के साथ जहां पर auto trading करता है तो आपको उसके मिलेंगे 0.20, यानी कि 20 सेंट आपको वहां पर मिलेंगे। वो 20 सेंट किस में से? जो वो ट्रेड करेगा एक दिन में, चाहे वो एक दिन में auto trading के जरिए चार ट्रेड करता है या आठ ट्रेड करता है या दस ट्रेड करता है, उन दस ट्रेड का जो भी सर्विस चार्जेस MTFE जो ग्रुप है वो लेगा, उस सर्विस चार्ज से वो आपको बारह परसेंट देगा। आपको ये चीज़ क्लियर हो गई कि जो भी सर्विस चार्जेस लेगी कंपनी, उसमें से, जिसको हम ib commision भी बोलते हैं ट्रेडिंग की दुनिया में, कि आपको जो ib commision आना है आपके रेफरल से, उसका बारह परसेंट मिलेगा। सेकंड लेवल पर आठ परसेंट और थर्ड लेवल पर थ्री परसेंट। अगर आपके नीचे कोई सिक्सटी वन से ज्वाइन हुआ है तो उसका आपको जो भी सर्विस चार्जेस वो पे करेगा auto trading के लिए, उसमें से आपको आधा डॉलर डेली का आएगा। आगे सेकंड लेवल पर आपको तीसरा हिस्सा आएगा डॉलर का ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री सेंट, और तीसरे लेवल पर आपको ज़ीरो पॉइंट बारह सेंट। तो दोस्तों ऐसे ही आगे दो सौ एक वाला प्लान है, पाँच सौ एक वाला प्लान है, नौ सौ एक वाला प्लान है और पंद्रह सौ एक वाला प्लान है। और आप इस चार्ट के माध्यम से जहां पर देख सकते हो कि आपको कितनी अर्निंग होने वाली है अगर आपके नीचे कोई बंदा इन इन्वेस्टमेंट प्लान में से किसी प्लान के साथ ट्रेडिंग करता है। तो अब बात करते हैं, ये तो बात हो गई सेल्फ इन्वेस्टमेंट अगर आपका छब्बीस डॉलर से लेकर पाँच सौ डॉलर तक का है। आगे बात करते हैं सेल्फ इन्वेस्टमेंट अगर आपका पाँच सौ एक डॉलर से लेकर पंद्रह सौ एक डॉलर तक का है तो आपको जो लेवल वन है वहाँ पर पंद्रह परसेंट आएगा, जो लेवल टू है वहाँ पर दस परसेंट आएगा और जो लेवल थ्री है आप देख सकते हो मेरी स्क्रीन के ऊपर उसका पाँच परसेंट आएगा। सेम आएगा आपको जो उनका सर्विस चार्जेस है उसमें से। अब जहां पर एक चीज़ तो क्लियर हो जाती है कि कंपनी ना तो मनी सर्कुलेशन कर रही है, किसी भी एक आईडी का पैसा दूसरी आईडी में ट्रांसफ़र नहीं हो रहा। दूसरी चीज़ भी क्लियर हो जाती है कि कंपनी जहां पर कोई mlm प्लान नहीं चला रही कि आपके नीचे जो रेफरल लोग आएंगे वो जितनी अमाउंट से इन्वेस्टमेंट करेंगे उस अमाउंट में से आपको रेफरल कमीशन आएगा, नहीं, ऐसा भी नहीं हो रहा। अब जहां पर कोई नेटवर्किंग प्लान की तरह या ऑटो पुल प्लान की तरह आपको कमीशन भी नहीं आ रहा कि आपके नीचे जिस भी बंदे ने ज्वाइन किया, जो उसकी इन्वेस्टमेंट थी उसके ऊपर जो पर डे की उसकी अर्निंग हुई, जैसे आरओआई प्लान में भी होता है, उस अर्निंग में से आपको पंद्रह परसेंट या बारह परसेंट आएगा। तो ये सारी चीज़ें जहां पर नहीं है, जहां पर आपको जो सर्विस चार्जेस कंपनी ले रही है उसमें से आपको पे कर रही है।
तो जितनी ज़्यादा ट्रेड लगेंगी, जितनी ज़्यादा कम्युनिटी होगी, उतने ज़्यादा सर्विस चार्जेस पे करेंगे हम कंपनी को और उतना ज़्यादा हमारे ऊपर कमीशन आएगा। तो इसी स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए ये कंपनी पिछले डेढ़ साल से auto trading में काम कर रही है। मैनुअल ट्रेडिंग में काम करते हुए इसको लगभग पाँच से छः साल हो गए हैं। आप मेरी बाकी वीडियो में देख सकते हो जहां पर मैंने इस कंपनी का एक एक प्रूफ डाला हुआ है, कहां से आप इसका लाइसेंस चेक कर सकते हो, आपको जो अपनी इन्वेस्टमेंट है उसके ऊपर क्या अर्निंग होती है, एक एक चीज़ मैंने पूरी डिटेल्ड वीडियो जो है वो अपनी प्लेलिस्ट में डाली हुई है। डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा ज्वाइनिंग लिंक मिल जाएगा, आपको कंपनी की एक एक वीडियो मिल जाएगी कि आप कैसे इसको स्टार्ट कर सकते हो, कैसे auto trading और copy trading का जहां पर बेनिफिट उठा सकते हो मात्र छब्बीस डॉलर से स्टार्ट करके। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना, और अगर आप इस सिस्टम से जुड़ना चाहते हो तो आपको एक एक डिटेल डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज की वीडियो में इतना ही। आगे भी MTFE की जितनी अपडेट आएंगी आपको मेरे चैनल पर मिलेंगी, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए। Thank you.